ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें नवस्कार महुख फिरोज हास्मी जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है वैसे वैसे मुम्रा की राजनीती विकासकारियों के दावे तेज हो गई है हर कोई कलवा मुम्रा से विधायक की चुनाव लड़ने की तैयारी में जुड़ गया है जिसे राजनीती की ABCD नहीं मालूम है वो भी चुनावी अखारे में कूदने की बात कर रहा है और ऐसे में 27 सालों से मुम्रा में सहकार विभाग के ठाने सहर अध्यक प्रदीब जंगम ने भी दावा किया है मुम्रा कलवा में मैं पहला दावेदार हूं मैं विधायक के चुनाव लड़ूगा पारटी मुझे टिकिट देनी चाहिए क्योंकि मैं मुम्रा कलवा से दावेदार हूं 27 साल से लोगों के प्रती मैं काम कर रहा हूं मैं यहां पेचुनाव लड़ना चाह रहा हूँ. मैं 27 साल से यहां कार्य रहत हूँ. यहां की जंता हर गली में मुझे जानती है, पेचानती है, मेरे काम को जानती है. और 24 hours मेरा फोन चालो रहता है लोगों की सेवा मैं दिन रात करते रहता हूं यहां के लोग 27 साल से मेरे से जुड़ रहे हैं 20 साल पहले मेरे पास व्यापवी संगटना, ट्रांसपोर्ट संगटना, हॉकस यूनियन मेरे पास यहां के सभी लोग, 90% सब लोग मेरे से जुड़े हुए थे हमारे जो मंत्री महुद एकराज जी सिंदे साहब है ओभी आपत्ती आई है, पुरे महाराष्ट में, ओदवरे पे आपत्ती के ओमान कान कर रहे हैं, सब जगा पे पोच रहे हैं, खुद पाने में उतर के सब को लोगों की सिवा कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं, उनको जो जो चीज की कमी है उनको कमी पूरी कर रहे हैं, तो उनसे अभी पंजा दिन से तो मुलाकात नहीं हो रही है लेकिन आपके जैसे पत्रकार भाईये लोगे है उन्हों वहां तक संदेशा गया है और मेरा काम है यहाँ पर एक नंदर का दावेदार हूं है कि तो मैं 27 साल से यहाँ पर शूसने को संभा रहा हूँ शूसने की एसाथ में चल रहा हूँ शूसने की कारिया को, बाला साप के कारिया को, मुस्लिम भाई के बारे में, बाला साप के दिल में क्या था, उसके बाद में उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् कि यह शूसेना कर रही है, शूसेना के नेते यह मुस्लिम भाई के लिए कर रहे है शूसेना कर रहे हैं, शूसेना साहकार विभाग से प्रदीब जंगाम अपनी पूरी ताकत जोक रहे हैं, उन्हें यहां से चुनाओ लड़ना है, क्योंकि पिछले कई सालों से उन्होंने मुम्रा कलवा में काम किया है, टिकिट की मांगे कर रहे हैं, और इसी के साथ समाज र आजनीकी से जुड़ी हुए खबरों को देखने के लिए देखते रहें प्रहाय टैंक्स